हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rekhram Sahu. हमेशा की तरह आप लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। सो दोस्तों, आप लोगों के लिए अभी मैं जस्ट आधा घंटा पहले लाइव आया हुआ था और सर से थोड़ा टाइम मांगा और आप आप लोगों से जो भी क्वेश्चन किया हूँ तो पूरा ए टू जेड अपने मोबाइल में उसको स्क्रीनशॉट करके रख लिया हूँ। तो सर से क्या करते हैं, बारी मतलब एक एक कर कर नेक्स्ट कर करके पूरा क्रम बाय क्रम क्वेश्चन का आंसर लेने की कोशिश करते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसलिए वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप मत करना, क्योंकि डॉक्टर के साथ वीडियो बनाना बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट रहता है। सर के पास भी टाइम नहीं रहता है, बट टाइम निकाल के हमारे लिए वीडियो बना रहे हैं। और देखे भी हो गए, सर ही सिर्फ रहता है हर एक वीडियो में, और ऐसे बोला जाए डॉक्टर के साथ वीडियो मेरा कम बनता है। तो जो भी आप लोगों ने क्वेश्चन किया है जो कि इंपॉर्टेंट है, वो हर एक चीज़ का आप लोगों को क्वेश्चन का आंसर मिलेगा। और हमारे चैनल पर आप लोग नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन कॉल पर प्रेस कर लेना, जिससे आप लोगों को हमेशा hair transplant से रिलेटेड नॉलेजेबल वीडियो मिलता रहे। और वीडियो को लाइक जरूर से कर देना दोस्तों। ये सर सबसे पहले क्वेश्चन मैं आपसे करता हूँ, जैसे कि बहुत लोगों को रहता है ना, जैसे कि ये दोनों तरफ मूछ हो गया, उसमें डेंड्रफ हो जाता है अचानक से, और बहुत लोगों को बाल रहता है तो सामने की तरफ डेंड्रफ ना होना, बीच में डेंड्रफ हो जाना, किसी का सामने डेंड्रफ हो जाना, तो ये होता किस वजह से है?
जी जी अ, देखिए, डैंड्रफ अपने आप में एक कंडीशन है जो थोड़े से तीन चार अलग अलग कारणों से होती है। जैसे कुछ लोगों को ड्राई डैंड्रफ होता है, कुछ लोगों का वेट रहता है। तो ये एक फंगल इन्फेक्शन से भी हो सकता है। एक तरह का फंगस हमारे स्कैल्प पे ग्रो करता है जो कि हमारे स्किन के टर्नओवर को चेंज करता है, वहाँ पे स्केलिंग और फ्लेकिंग करता है। कई बार हमारा स्कैल्प बहुत ज़्यादा ऑयली होता है तो वहाँ पे ग्रीसी डैंड्रफ होने लगता है, सिबोरिक डर्मेटाइटिस जिसको बोलते हैं, जिससे खुजली भी मच सकती है, रेडनेस भी आ सकती है। कई लोगों में देखा जाता है कि ठंड के मौसम में डैंड्रफ होता है बहुत ज़्यादा, जब स्किन ड्राई होती है तब डैंड्रफ होने लगता है। तो ये अलग अलग कॉज होते हैं, इसकी एटियोलॉजी भी डिफरेंट हो सकती है। एरिया भी कई लोगों में लिमिटेड एरिया में होता है, कई लोगों में थोड़ा वाइड स्प्रेड हो जाता है तो साथ में चेहरे तक आने लगता है। जितने भी हेयर बेयरिंग एरिया, मतलब जहाँ ज़्यादा बाल होते हैं, उन हिस्सों में डैंड्रफ होने की संभावना ज़्यादा होती है। जैसे हमारा स्कैल्प हो गया, आईब्रो हो गए, दाढ़ी हो गई, मूछें हो गई, कान के पीछे की जगह हो गई या चेस्ट का एरिया हो गया, यहाँ पे डैंड्रफ हो सकता है।
तो सर इसी को बोल रहे थे, जैसे पेशेंट को इसके लिए डैंड्रफ का मतलब सामने आना पड़ेगा या फिर ऐसे ही आप कुछ इसका सोल्यूशन हो सकता है?
बेटर ये रहता है कि आप हमेशा डॉक्टर से एवेल्युएट करें कि उसकी सिवियरिटी क्या है, क्योंकि डैंड्रफ इन एक जनरल टर्म है, कभी बहुत माइल्ड हो सकता है जिसको आप घर पे एक सिंपल एंटी डैंड्रफ शैम्पू से भी ठीक कर सकते हो, कभी थोड़ा सा वो सीवियर भी हो सकता है जहां हमें आपको एंटी डैंड्रफ मेडिकेशन देना पड़ सकता है, एंटी इन्फ्लामेटरी मेडिसिन देना पड़ सकता है। तो डिपेंड करता है सीवियरिटी पे, और उससे आपका हेयर फॉल भी कंट्रोल होता है।
ठीक है सर, क्योंकि बहुत पेशेंट ऐसे है ना कि भैया आप मेरे को सजेस्ट कर दो, मैं इसको ऑर्डर कर लूँगा, ऐसे बोलते हैं। तो इसी वजह से मैं आप लोगों को दोस्तों बोलता हूँ कि एक बार आप डॉक्टर से मिलो और जो भी चीज़ है, क्योंकि आप लोग उसको नज़दीक से देखते हैं और इन लोगों के पास सब चीज़ का वो क्या कहते हैं उपकरण भी है, जिससे ये लोग अंदाज़ा मिल जाता है और देखते साथ ही बता देंगे कि ये ये बीमारी है तो आपको ये मेडिसिन लगेगा, ऐसा रहता है। और हम लोगों को पूछोगे भैया वीडियो कॉल का अलग हो जाता है ना कि भैया ये देखो ये हो रहा है तो फोटो में ऐसे भेज दिए, तो ये सब चीज़ें समझ नहीं आता। फिर भी आप लोगों को क्वेश्चन था, मैंने सर से पूछ लिया। सेकंड क्वेश्चन है सर, क्या पी आर पी आप लोगों जैसे क्लिनिक है तो सभी जगह फ्री देते हैं, तो आपके यहाँ फ्री क्यों नहीं देते, ये मैं जानना चाह रहा था।
देखिए, दो मेजर रीज़न होते हैं। जैसे क्या रहता है, पहली चीज़ कि आप जब एक क्वालिटी चीज़ सर्व करते हो तो आप उसको फ्री नहीं दे सकते, है ना। जैसे पी आर पी भी एक प्रोसेस है जिसको साइंटिफिकली प्रॉपर तरीके से करना चाहिए। जैसे उसमें किस स्पीड पे उसको हमें सेंट्रीफ्यूज़ करना है, फिर हमें उसमें से प्लाज्मा सेपरेट करना है, प्लेटलेट रिच पार्ट फिर अलग करना है, तो हम डबल सेंट्रीफ्यूज़ उसको करते हैं। उसकी स्पेसिफिक मशीन हमने मंगाई हुई है, हम कोई भी लैब की नॉर्मल मशीन से नहीं करते, है ना। तो हम उसको एक प्रॉपर तरीके से करते हैं। तो एक तो रीज़न ये होता है कि जब आप एक क्वालिटी चीज़ कर रहे हैं तो उसको फ्री नहीं करना है। दूसरा ये रहता है, बहुत सारे क्लिनिक में जैसे पी आर पी फ्री कर देते हैं तो वो मेडिसिन्स के कॉस्ट बढ़ा देते हैं, डिफरेंट डिफरेंट तरह से वो उसका पैसा रिकवर करने की कोशिश करते हैं।
ये चीज़ तो मैं भी देखा हूँ सर।
तो हाँ, तो ये चीज़ें ही हम अवॉइड करने के लिए हम हमने हमारी चीज़ों के एक अफोर्डेबल चार्जेस रखे हैं, है ना, बट टोटली फ्री नहीं रखा है चीज़ों को।
ठीक है ठीक सर। आ, मतलब आप लोगों से बताना चाहता हूँ, जैसे आ, मैं देखा हूँ अपने अनुभव से मैं बता रहा हूँ आप लोगों को। अब यहाँ जैसे मैं मेडिसिन खरीद कर लेगा हूँ तो उसमें एक मिनोक्सिडिल का डिब्बा था, अपना दो मेडिसिन था, और उस तीनों मेडिसिन में बोला जाए तो सब चीज़ इंक्लूड था। अब उसका प्राइस मेरे को पड़ा है मंथली पंद्रह सौ रुपये, एक मंथ का बता रहा हूँ। अब फॉर एग्जांपल के लिए ले लिया जाए दोस्तों, जैसे आप यहाँ से जा रहे हो, आ, मैंने फर्स्ट hair transplant कराया था, जस्ट Raipur की बात कर रहा हूँ, वहाँ पर आपको मेडिसिन का अभी रिसेंट प्राइस बता रहा हूँ साढ़े तीन हज़ार रुपये सिर्फ मेडिसिन का पड़ जाएगा एक मंथ का। तो इस तरह से दोस्तों आप देखा जाए तो मेडिसिन भी, मतलब मेडिसिन का भी पैसा देखा जाए और इधर पी आर पी का फ्री देखा जाए तो मेरे हिसाब से दोनों, जैसे सर बता रहे हैं तो दोनों मेरे हिसाब से बराबर ही लग रहे हैं। मतलब ये इधर से निकाल रहे हैं और ये इधर से निकाल रहे हैं। तो डॉक्टर अपनी तरफ से कभी भी ये नहीं करता कि भैया अपने लॉस में जाए, क्योंकि उसको पैसा इधर से लो चाहे इधर से लो, तो दोनों तरफ में से एक तरफ से लेगा ही लेगा डॉक्टर, चाहे किसी भी क्लिनिक में कराओ इंडिया का। तो ये सब चीज़ें रहता है। तो इस वजह से सर से भी मैंने पूछा इसे यार फ्री में क्यों नहीं देते। थर्ड नंबर का क्वेश्चन ये रहता है सर दोस्त आ, मतलब ऑडियंस का, कि आप मेरे ऑनलाइन जैसे जैसे मैं वीडियो बनाता हूँ तो ये बोलते हैं कि भैया आप क्लिनिक का नाम क्यों नहीं लेते करके, तो इसके बारे में सर आप क्या बोलना चाहोगे कि बहुत लोग बोलते हैं कि भैया कमीशन लेता है वो लेता है करके, <laughs> तो आपसे मैं आप इसे डायरेक्ट बोल रहा हूँ मैं।
हम्म हम्म। अच्छा अच्छा। जी जी। नहीं नहीं, देखिए क्या होता है, जैसे इन्होंने हमसे सर्जरी कराई तो इसलिए ये हमें पेशेंट रेफ़र करते हैं, इनको ऐसे वर्क अच्छा लगा, रिजल्ट अच्छा लगा। इसके बाद हमारे पास अगर कोई हमें पेशेंट रेफ़र करता है तो हम कुछ डिस्काउंट्स दे देते हैं। जैसे आपको मेडिसिन में थोड़ा दे दिया, पी आर पी में दे दिया, उसके अलावा जैसे आप यहाँ आते हैं तो यूट्यूब वीडियोस बन जाते हैं, कुछ कंटेंट मिल जाता है, तो ये सारी चीज़ें रहती हैं। टाई अप सिर्फ इतना रहता है कि हाँ ठीक है, हमें आपके बालों का मेंटेनेंस करना है, प्लस हमें आपके लिए कुछ इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देने हैं, कुछ कंटेंट देना है, इससे ज़्यादा कुछ रिलेशन नहीं होता है।
ठीक है सर, उसी को मैं आप लोगों को समझा समझा कर बंदों को थक गए, इसलिए डायरेक्ट आप ही से पूछ रहा हूँ सर आज, इसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा, ऐसा क्वेश्चन नहीं करना चाहिए।
कोई कोई बात नहीं।
आ, तो देखो दोस्तों क्या होता है, जैसे मैं पी आर पी लेते हैं, मेडिसिन लेते हैं, इसमें डिस्काउंट मिल जाता है। सेकंड दोस्तों मेरे को जो मेन मुद्दा की बात किया जाए ना, वो कंटेंट मिल जाता है कि भैया यूट्यूब में जैसे कंटेंट डालते हैं तो वो कंटेंट और उसके थ्रू थोड़ा बहुत मेरे को अर्निंग हो जाता है, उससे क्या अपना बालों मेंटेनेंस के लिए खर्चा पानी के लिए पैसा निकल जाता है, ये सब चीज़ रहता है। और चौथा क्वेश्चन ये है मेरा सर जी कि hair transplant हम लोग जैसे कराते हैं तो उन लोगों को वास्तव में कौन सा टेक्निक से कराना चाहिए, आपके हिसाब से बताइए।
देखिए, hair transplant जो है एफ यू ई टेक्निक जो अभी ज़्यादा पॉपुलर है, तो उसमें कुछ वेरिएशंस हैं। चाहे तो हम बेसिक इंस्ट्रूमेंट से कर सकते हैं, नीडल से, फोर्सेप से ना, नॉर्मली हम स्टोरेज सॉल्यूशंस ले सकते हैं। अगर आप थोड़ा अफोर्ड कर सकते हैं तो बेटर है कि आप थोड़े एडवांस इंस्ट्रूमेंट से करें, क्योंकि कोई भी फील्ड में धीरे धीरे एडवांसमेंट आते रहते हैं और जैसे जैसे चीज़ें एडवांस होती हैं उनका रिफाइनमेंट, उनके रिजल्ट्स और बेटर होते हैं। जैसे आप निडल से स्लिट बनाते हैं तो कहीं ना कहीं वो डैमेज ज़्यादा करती है, वास्कुलर इंजरी कर सकती है, अंदर घाव बना सकती है। लेकिन अगर आप वही सी टी एस ब्लेड या सफ़ायर ब्लेड से स्लिट बनाते हैं तो उसमें इंजरी के चांस बहुत कम होते हैं, आपके स्कैल्प पे डैमेज बहुत कम होता है। तो रिजल्ट्स तो साथ में अच्छे आते ही हैं, साथ में आपको इंजरी के चांस भी कम हो जाते हैं। दूसरा, आप इम्प्लांट करने के लिए नॉर्मल फोर्सेप यूज़ करते हैं तो वहाँ पे थोड़ा सा ग्राफ्ट का हैंडलिंग थोड़ा ज़्यादा होता है, वो थोड़ा सा मुड़ सकता है, उसमें थोड़ा सा चेंजेस आ सकते हैं उसके डायरेक्शंस वगैरह में। एक्सपर्ट हैंड में जनरली होता नहीं है, लेकिन फिर भी एक चांस ज़्यादा रहता है। और अगर आप यही इम्प्लांटर से कराते हैं तो थोड़ा कॉस्ट ज़रूर बढ़ता है, लेकिन इम्प्लांटर से प्लेसमेंट और भी ज़्यादा एक्यूरेट होता है और ये चीज़ों के चांस कम हो जाते हैं। तो ऐसे ही हम स्टोरेज मीडिया में भी लें तो नॉर्मल स्टोरेज सॉल्यूशन रहेगा तो ग्राफ्ट का सर्वाइवल कम समय तक के लिए रहेगा। अगर वही ए टी पी रिच होगा, हाइपोथर्मोसोल होगा तो उसका ज़्यादा समय तक के लिए रहेगा। तो कहीं ना कहीं ये चीज़ें बेटर करती हैं, तो अगर अफोर्ड कर सकते हैं तो डेफिनेटली अपग्रेड करना चाहिए। तो I F U E या बिग एफ यू ई में आप जा सकते हैं।
ठीक है सर, I F U बोले बिग एफ यू, तो सर ये बिग एफ यू और ये क्यू एच टी टेक्निक, ये दो टेक्निक है, तो दोनों में से आपको कौन सा बेटर लगता है, जो डायरेक्ट निकाल रहे डायरेक्ट इम्प्लांट कर रहे वो, या फिर बी आई जी वाला, तो दोनों में से आप किसे सजेस्ट करना चाहोगे?
ये देखिए, अपने अपने में दोनों ही मेथड अच्छे हैं, ऐसे किसी में कुछ गलत नहीं है, दोनों ही सही है, अच्छे रिजल्ट्स दोनों देते हैं। हम लोग बिग एफ यू ही प्रेफर करते हैं क्योंकि इसमें जो लेटेस्ट जो इंस्ट्रूमेंट यूज़ होते हैं वो है। इसके अंदर हम जितने एडवांस लेवल पे स्लिट मेकिंग इंस्ट्रूमेंट है या इम्प्लांटेशन के इंस्ट्रूमेंट है, स्टोरेज के सॉल्यूशंस हैं, वो यूज़ करते हैं, तो इनके रिजल्ट्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं।
ओके सर, मतलब बी I जी वाला ज़्यादा बेटर है।
जी।
ठीक। और सर ये पांचवा मोस्ट क्वेश्चन है, जैसे बोला जाए तो हम लोगों जैसे अभी मेरा फॉर एग्जांपल बता रहा हूँ, जैसे मैंने मिनॉक्सिडिल लगाया, चार पांच बाल आ गया, और जैसे हेड वॉश कर कर मैं वीडियो डालते रहता हूँ, अपने पेशेंट भाई लोगों को दिखाते रहता हूँ, तो वहाँ पर तीस पैंतीस कभी कभी पचास बाल भी झड़ जाता है। तो ये क्या बाल हम लोगों का जड़ से झड़ जाता है या फिर दोबारा उगता है या फिर नहीं उगता है, जो भी चीज़ें अपने हिसाब से बताइए।
जी, देखिए बालों का झड़ना एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है। हमारे बाल एक तरह के ऐसे स्ट्रक्चर हैं जो कि अपनी एक लाइफ पूरी करते हैं, उसके बाद झड़ते हैं और उस रूट में से वापस से एक नया बाल आता है। तो ये तीन फेज़ में चलता है, एनाजन, कैटाजन, टेलोजन। और भी फेजेस हैं लेकिन मोटे तौर पे ये तीन फेज़ है। एनाजन मतलब कि जो बाल ग्रो करेगा, लंबे समय तक ग्रो करेगा, साल भर, दो साल, दस साल तक ग्रो कर सकता है। टेलोजन फेज जो दो तीन महीने में रहेगी जिसमें बाल झड़ जाता है। तो ये साइकिल है, कोई बाल अगर आज झड़ रहा है तो वापस एनाजन में जाके और वो ग्रो करेगा। डिपेंड करता है आपके डाइट पे, आपके आसपास में कितना स्ट्रेस है, आप किस तरह के सर्कमस्टेंसेस में हैं, बीमार हैं, स्वस्थ हैं, क्या है, उस पर डिपेंड करता है कि आपकी टेलोजन फेज़ कितने जल्दी ख़त्म होगी, कितने जल्दी एनाजन आएगी। तो अगर बहुत ज़्यादा बाल झड़ रहे हैं मतलब कि कहीं ना कहीं बॉडी पे कुछ स्ट्रेस चल रहा है, उसके लिए आप जो भी ज़रूरी कदम है वो ले सकते हैं, अपने डॉक्टर से डिस्कस करके वो कर सकते हैं। और अगर बाल कम झड़ रहा है मतलब ज़्यादातर बाल एनाजन फेज़ में और वो ग्रो कर रहे हैं, तो जो बाल झड़ता है वो जनरली वापस आ जाता है। बहुत कम केस में अगर बहुत एक्सेस फॉल हो रहा है तो फिर उतना रिकवर नहीं होता है, या साथ में थिनिंग चल रही हो तो वहाँ पे फिर बाल्डनेस धीरे धीरे आता है।
तो मतलब इस कहने का मतलब ये है सर, जैसे कि जीवन चक्र चलता है वैसी है।
जी।
अब बचपन में वो बचपन से अब अपना बाईस साल का उम्र हो गया, उसके बाद धीरे धीरे बुढ़ापा अपना स्टार्ट हो जाता है पचास साल के बाद, मतलब उसी तरह से है, बाल एक बार चला जाता है, फिर उसका बच्चा रहता है वो अपना फिर से ग्रो करना स्टार्ट करता है।
जी। जी। कह सकते फिर से ग्रो करेगा, यस।
ओके ओके, साधारण से ये उदाहरण है दोस्तों।
बिल्कुल।
छठवां मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्या सर हम लोगों को जैसे जेनरेटिक बाल झड़ते रहता है, जैसे मेरे पिताजी का भी झड़ा है तो पूरा ऊपर से चला गया है, और मेरा क्या था, मेरा सिर्फ दोनों बगल का गया था और थोड़ा सा बीच में बचा हुआ था, तो मेरे भी अगर मेरे पिताजी का जेनरेटिक झड़ा तो मेरा भी पूरा स्वाभाविक बात है पूरा झड़ेगा, तो क्या हम लोगों को hair transplant कराना चाहिए या नहीं?
हाँ। हाँ। हम्म। हम्म। देखिए, एक्चुअली hair transplant का आप अगर प्रॉपर डिटेल स्टडी करोगे तो hair transplant मेनली इस जेनेटिक बाल्डनेस का ही क्योर है। तो जेनेटिक बाल्डनेस में डेफिनेटली hair transplant कराना चाहिए। अगर आपका डोनर एरिया भी झड़ जाता है, जैसे आपकी फैमिली में ऐसी कंडीशन है कि उनका डोनर एरिया भी ख़त्म हो जाता है, तो आपको hair transplant में नहीं जाना चाहिए, क्योंकि उस केस में आपके लगाए हुए बाल भी बाद में झड़ सकते हैं। बट अगर डोनर एरिया सर्वाइव करता है, इवन आपको ग्रेड सेवन बाल्डनेस भी आई है आपकी फैमिली में, तो भी आप transplant में जा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस आपको प्रॉपर एक प्लानिंग की ज़रूरत है कि कितना आपको हेयर लाइन रखना है, कितना आपको डेंसिटी देना है, कैसे कवरेज करना है। बाकी hair transplant जेनेटिक बाल्डनेस के क्योर के लिए होता है और आप बिल्कुल उसमें जा सकते हैं।
तो सर जैसे आप बता रहे हैं कि अगर आपका जेनेटिक है तो अगर बाल नहीं झड़ रहे पीछे का आपके पिताजी का किसी का भी हो तो नहीं झड़ता तो आप करा सकते हो करके।
यस,
तो फॉर एग्जांपल के लिए दोस्तों मेरा, मैं अपने पिताजी का बता दूं, मेरे पीछे का ये पूरा बाल इतना ये बचा हुआ, अगर जा भी सकता है तो मेरा यही पार्ट जाएगा दोस्तों, देखो ये वाला यही पार्ट जा सकता है, अगर जाएगा भविष्य में तो ये आसानी से मेरा रिकवर हो जाएगा, तो इसका मेरे को टेंशन नहीं है।
हाँ, यस यस बिल्कुल
आप लोगों को क्या है मेरे को व्हाट्सएप पर कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। तो सातवां मेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, क्या जैसे हमारा बाल हमने hair transplant करा लिया तो क्या उसको हमेशा केयर करके रख सकते हैं? सर इसके बारे में आप कुछ बता दीजिए।
जी। एक्चुअली इसका क्वेश्चन का आंसर थोड़ा सिंपल नहीं है, because क्या है, देखिए अ, बाल हमारी बॉडी में एक अ, कह लीजिए एक एसेसरी स्ट्रक्चर है, ये इसका कोई फंक्शन नहीं है, ये सिर्फ हमें लुक्स के लिए चाहिए, है ना। अगर हम एवोल्यूशन की तरफ देखें तो धीरे धीरे हमारे शरीर पे बाल कम ही होते जा रहे हैं, है ना। सो ग्रेजुअली बॉडी को बालों की ज़रूरत नहीं है, है ना। इसके बावजूद हम चाहते हैं कि हमारे बाल अच्छे दिखें, हम उसको मेंटेन करना चाहते हैं, ठीक है, तो उसके लिए आपको थोड़े एफर्ट करने पड़ेंगे, ठीक है। कुछ लोगों में जेनेटिक बाल्डनेस नहीं आता तो उनके बाल झड़ते नहीं हैं, लेकिन स्टिल उनके बाल टेक्सचर में ख़राब होने लगते हैं, उनकी क्वालिटी गिरने लगती है, तो उसके लिए वो थोड़ा बहुत मेंटेनेंस करते हैं। कुछ लोगों को बाल्डनेस आती है तो वो उसका ट्रीटमेंट लेके उसका मेंटेनेंस करते हैं। तो ये उसी तरह है जैसे हम अपने चेहरे का करते हैं। अगर हमें अपना चेहरा अच्छा रखना है तो हम उसको रेगुलर क्लीन करते हैं, हम उस पर कई बार एक्सफोलिएटिंग चीज़ें लगाते हैं, कई बार हम उस पर मॉइस्चराइजिंग चीज़ें या यूवी रेज से प्रोटेक्शन देते हैं। तो हम ये सब क्यों करते हैं? ताकि हमारा चेहरा अच्छा दिखे, है ना। हम छोड़ देंगे तो चेहरा हो सकता है धीरे धीरे डल दिखने लगे, हम रेगुलर फेस वॉश नहीं करेंगे तो चेहरा ख़राब दिखने लगेगा।
सही बात है,
सेम चीज़ बालों पे है, अगर हम उसकी केयर कर रहे हैं तो वो बेटर रहेंगे। हाँ, साथ के साथ अगर कुछ बीमारी है तो वो डॉक्टर से डिस्कस करके आप ठीक करा सकते हो, बट इन जनरल मान लो आपको कोई बाल्डनेस नहीं, कुछ भी नहीं है, तो भी आपको बालों की केयर करनी चाहिए ताकि वो आपके अ, हमेशा अच्छे दिखते रहें, उनका लुक बेटर रहे, उनका टेक्सचर सही रहे, क्वालिटी बेटर रहे, ताकि आपके, क्योंकि बाल से चेहरे का बहुत ज़्यादा लुक चेंज हो जाता है। ये
सही बात है सर। मैं भी लगभग उनतीस से तीस साल का लगने लग गया था, लेकिन जैसे hair transplant हुआ तो फिर अपने जैसे उम्र उस हिसाब से लग रहा हूँ।
जी जी
जैसे कि फॉर एग्जांपल अभी मेरा बाईस साल ही चल रहा है और मैंने दो, दो मतलब इक्कीस साल चल रहा था तब hair transplant कराया था।
जी जी
और ये आठवां जो मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बोला जा सकता है, जैसे सर ये लोग क्या करते हैं, बहुत मेरे पेशेंट भाई लोग हैं, ये लोग वीडियो देखते हैं यूट्यूब पर तरह तरह के, ये भैया मैंने मिनोक्सिडिल छः मंथ लगाया तो मेरा बाल उग गया, सात मंथ लगाया तो उग गया।
हम्म
तो इस तरह के मेरे को पूरा वीडियो सर मेरे हिसाब से मेरे को गलत लगता है।
हम्म।
तो ये डायरेक्टली बिना डॉक्टर से सजेशन लिए बगैर जो मिनोक्सिडिल यूज़ करते हैं, इन पेशेंट लोगों को आप क्या बोलना चाहेंगे?
आ, देखिए, इन जनरल कोई भी मेडिसिन हमको बिना डॉक्टर की सलाह के यूज़ नहीं करना चाहिए, है ना। कई बार बहुत सारी मेडिसिन ओ टी सी हमें इजीली मिल जाती हैं, ओवर the counter हम ले सकते हैं, उन पर कोई ऐसी मनाही नहीं होती है। और इसके अलावा हम उनको यूज़ भी कर लेते हैं, हमें उनका कॉमन इंडिकेशन सब पता होता है। बट जो मेन चीज़ हमें नहीं पता होती वो ज़्यादातर उसके साइड इफ़ेक्ट्स, है ना। तो हमें ये तो पता है ये दवा बाल उगाने के लिए है या बालों को रोकने के लिए है, बट इससे क्या हार्म हो सकता है। अब आपकी प्रोफाइल क्या है, जैसे मान लीजिए कोई बी पी का पेशेंट है, कोई शुगर का पेशेंट है, तो हर किसी की बॉडी सेम रिएक्ट नहीं करेगी उस दवा के लिए।
सही बात है।
हमें वो दवा लगाने पे क्या रिएक्शंस बॉडी में होंगे ये हमें नहीं पता। तो जब आप अपने डॉक्टर से डिस्कस करते हो, आप उनको अपनी पूरी प्रोफाइल बताते हो कि सर मुझे ये भी कंडीशन है और मैं साथ में बाल्डनेस का ट्रीटमेंट ले रहा हूँ, तो वो आपके लिए उस दवाई की स्ट्रेंथ बताते हैं किस स्ट्रेंथ का आपको यूज़ करना चाहिए, आप कर सकते हैं या नहीं कर सकते, आपको उसकी एलर्जी है या नहीं है, तो आप क्या ऑल्टरनेट कर सकते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें निकल के आती हैं। तो बेटर ये रहता है कि आप थोड़ा सा डॉक्टर से डिस्कस करें, वो ज़्यादा हमेशा सही है। स्टिल मिनोक्सिडिल इतना अनसेफ मेडिसिन नहीं है, बट प्रेफर करें कि एक बार डॉक्टर से डिस्कस कर लें, सारी चीज़ें अच्छे से समझ लें, आपके हिसाब से कौन सा मिनोक्सिडिल बेटर रहेगा, टू परसेंट सही है, फाइव परसेंट सही है, टेन परसेंट सही है, अल्कोहलिक सही है, नॉन अल्कोहलिक सही है, जेल बेस्ड है, फॉर्म बेस्ड है, लिक्विड बेस्ड है, क्या आपके लिए बेटर रहेगा वो आप डॉक्टर से डिस्कस करके करें तो आपको और भी बेहतर रिजल्ट मिलेंगे।
<laughs> जैसा कि सर आपने बताया इतना तरह का होता है, अल्कोहल फ्री, नॉन क्या, ये सब मेरे को खुद पता नहीं था, आप बता रहे हैं तो ये सब चीज़ पता चल रहा है।
जी जी
तो सर इसी को मैं समझा समझा कर इन लोगों को थक गया था कि बहुत भाई लोग क्या करते हैं कि भैया सर ये वाला मैं लगा लूँ, सर ये वाला लगा लूँ, ऐसे करके।
जी
तो बहुत पेशेंट का क्या रहता है, रिकवर भी हो जाता है, बहुत लोगों को नहीं होता। इस वजह से ये क्वेश्चन आपसे करना पड़ा और इतना समय दिया सर, उसके लिए बहुत बहुत दिल से धन्यवाद, क्योंकि आप ही हो एक मेरे माध्यम जो कि मेरे साथ वीडियो बनाने के लिए एग्री हो जाते हैं।
जी
बाकी जगह तो देखता हूँ तो मना ही कर देते हैं, सीधा पेशेंट के साथ बना बोल देते हैं।
जी जी
तो इसके लिए आपसे दिल से धन्यवाद।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो चलिए दोस्तों, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम, टाटा बाय बाय।